हम आदी सकती मावैशनों की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं मावैशनों रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं हम आदी सकती मावैशनों की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं मा वैशनो रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का तेता युग में बढ़े गया दैत्यों का आत्या चार होने लगी थी विजैया धर्म की धर्म रहा था सभी देवताओं को थी फिर मा की आदाई सरस्वती लच्मी और काली मा तीनों आई तीन देवियों ने मिलके कन्या का बनाया रूप ना देखा और नहीं सुना कभी ऐसा था स्वैरू हात जोड बोली कन्या है माता बतलाओ मुझे बनाने का परियोजन क्या है जड़ा समझाओ सभी देवता जैका रामाता का लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आवेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विगड़े का है पावन मा का धां यह बनते विगड़े का तीनों माता बोली इक राजा रत ना सागर कन्या रूप में ले लो जनम तुम जाके उनके घर फिर कन्या ने तीनों के आदेस कमान किया राजा रत ना सागर के घर जाके जनम लिया त्रिकुटा और वैश्न भी उस कन्या का नाम पड़ा अदबुत कन्या जनमी राजा प्रसन हुआ है बड़ा यक्य हवन भी करता राजा और कभी करे सिकार खेल खेल में राजा ने कई पस पच्छी दिये मार सौक में कई निर्दोस प्राणी मारे जाते हैं अबै शुरूप में क्यूं आई ये आम मतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते बिगडे का है पावन मा का धां यह बनते बिगडे का सौक पिता का वैस नविकों तो रास नहीं आया क्यूं करते वद निर दोसों का पिता को समझाया अगर आप ना दे सकते हो निर जीवों को प्रान किस हक से फिर आप उलेते इन जीवों की जान बेटी के जो सुने विचार वो हर सित बड़ा हुआ वैश्नो धर्म का उस दिन से धर्ती पे जन्म हुआ किसी कवधना करना राजा हुक्म सुनाते है पावन कथा सुनाते है मा वैश्नो रूप में क्यूं आई ये हम मतलाते है है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का फिर भगती के मार्ग पे कन्या का मन आया करना है मुझको तप माता पिता को समझाया सुनकर वेटी के मचनों को माता हुई बेचै बिना तुम्हारे बेटी हमारे कटे नहीं दिन रह घोर तपस्या जंगल में तुम कैसे कर पाओगी देख के नर्भक्षी पसों को बेटी डर जाओगी घबराओ ना माता मुझको दे दो आशिरवार पर योजन इस धरती पर आने का मुझे है यार ना चाहते हुए मात पिता अज्या दे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा विश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतिलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का मात पिता की आग्या लेकर वन को किया प्रस्थान सागर तट पर जाकर करने लगी प्रभू का ध्यान अनजल उसने त्याग दिया छोड़े संसार के काम घोर तपस्या करने लगी वो रटे राम ही राम राम लखन सीता के खोज में सागर तट आए देख के कन्या की भगती को मन में हर साए क्या चाहती हो है कन्या तुम मुझे को बत लाओ बोली अरधा गिनी रूप में मुझे को अपनाओ इस युग में पतनी मेरी सीता राम बताते है पावन कथा सुनाते है मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बत लाते है है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का बोले राम हे कन्या तुम्हारा अपना हो बेकार कल युग में जब कल की रूप कलेंगे हम मोतार फिर तुमको अरधांगी नी रूप में हम तो अपनाएंगे इच्छा पूरण होंगी कल की रूप में जब आएंगे त्रिकूट पर बत पर जाकर तब तक तुम वास करो भकतों का उधार करो दुष्टों का नास करो वहां वैश्णो देवी नाम से तुम जानी जाओगी सकल स्रिष्ट में हे कन्या तुम ख्याती पाओगी राम प्रभू फिर त्रिकुटा को ये वर दे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैश्णो रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं है पावन मां का धां यहां बनते बिगडे का सिरी राम के आँख्या का मा पालन है गरती वैश्णो देवी रूप में माता सब के दुख हरती स्रद्धा भावस जो भी आता है इनके दर्बार सारे कष्ट हरे माता और खुसियां मिले अपार तीनों रूप में यहां भी राजे जग की रखवाली मात सारदा महालक्ष्मी और महाकाली जिन भगतों को होता वैश्नों माता पे विस्वार नहीं तूटने देती माता बेटों की कोई आज तभी तुदर सन करने भक्त लाखो आते हैं मावन कथा सुनाते हैं माविश्नों रूप में क्यों आई ये हम बत लाते हैं है पावन मा का धाम यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धाम यहां बनते बिगडे का कट्रा से कुछ ही दूरी पर हनसा लीक गां माता का एक भक्त हुआ था जिसका स्रीधर्णा माता के चर्णों में उसकी ऐसी लगी लगन छोटी छोटी कन्याओं का करता था पूजन गंगा जल से कन्याओं के पैरों को धोता करवाता भोजन उनको चाहे खुद भूखा सोता अति निर्धन हो कर भी सबका करता था सम्मा एक ही चिन्ता थी उसको ना थी कोई संता माता के चर्णों में नित अरदास लगाते है वावन कथा सुनाते है मा वेश्व रूप में क्यों आई ये आम बतलाते है है पावन मा का धां यहां बनते विग्डे का है भक्त सिरी धर के मन में फिर एक दिन उठा सवाँ भक्ती में क्या दोस है मेरी करती नहीं खयार क्यों नहीं देती दर्सन मुझे को ये तो बतलाओ सच्चा दास तुम्हारा हूं मा मुझे को अपनाओ बोलासी से जुका कर मैंने अब मन में ठानी जब तक दर्सन ना दोगी ना खाऊं अनपानी रोज की तरहा किया उन्होंने फिर कन्या पूजन कन्या रूप में माता के उनको हो गए दर्सन हाथ जोड कर कन्या से कुछ पूछन चाहत है पावन कथा सुनाते है मावे शुरूप में क्यों आई ये हम बतलाते है है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का कौन अलो किक सकती है ये ना वो पहजाने करते प्रस्न इससे पहले खुद ही लगी बतलाने है मेरा आदेश की सारा गाउं को बुलवाओ मेरे नाम से कुटिया में भंडारा लगवाओ जो भी मिलता जाए उसको दे दे ना न्योता भोजन करवाने से बड़ा कोई पुन्य नहीं होता मन ही मन सोचे स्रीधर ये कैसे हो पाएगा छोटी सी कुटिया में कैसे सारा गाउं आएगा आति निरधन थे स्रीधर चिन्ता में पढ़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यूं आई ये हम बतिलाते हैं है पावन मा का धान यहां बनते बिगडेका है आवन मा का धां यहां बनते बिगडेगा है जग जननी माता तुम ही रखना मेरी लाज कठिन पर इच्छा है मेरी मुझे को लगता है याज घर घर जा कर नी मंत्रड वो सब को दे आया भैरोनात का डेरा भी था रस्ते में पाया हाथ जोड कर बोला कल भंडारा लगवाऊंगा सारे गाओं के संग आपको भोजन करवाऊंगा बोले भैरोनात है स्रीधर क्या तुमने पाया फूटी कोडी नहीं है करसे भंडारा लाया उस कन्या के बारे में स्रीधर बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यूं माई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का सुन स्रीधर की बात अचंभित भैरो बड़ा हुआ गोरखनाथ गुरू को सारी बात बताने लगा बोले गोरखनाथ की देखे कौन है वो कन्या करते हमको त्रिप्त अभी तक कोई नहीं जन्मा अपने सिस्यों संग हम स्रीधर के घर में जाएंगे देखते हैं वो कैसे हमको भोजन करवाएंगे भैरो और गोरख अपने सब चेलों संग आएं बने हचपन भोग देखके वो तो चकराएं कुटिया उतनी बढ़ जाती जितने जन आते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का देखा के एक कन्या सबको भोजन रही खिला ना साधारन कन्या ये मन में संदे है हुआ बोले गुरु से भैरो इसका लेना पड़े इंतहान है साधारन कन्या कोई मैं नहीं सकता मान बोले भैरो कन्या से ये भोजन नहीं है खास पीने को हम चाहिए मदिरा और खाने को मास कन्या बोली है भैरो क्या तुमको नहीं विवेक ये है वैश्नो भंडारा क्या नहीं रहे तुम देख फिर भैरो कन्या का हाथ पकड़ना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावै शुरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन माता धां यह बनते विगड़े का है पावन माता धां यह बनते विगड़े का हाथ पकड़ना चाहां कन्या हो गई अंतर ज्यान पर अपने तप पे भी था भैरों को बड़ा अभिमान गर्ब जून की गुफा में माता फिर जा कर गई पैर खोज निकालूंगा मैं तुमको भैरों रहा था है गुफा के द्वार पे एक साधू ने भैरों को समझाया लौट जवाप इस भैरों वरना काल तेरा है आया क्रोध में भरके भैरों ने उस साधू को दुदकारा क्या मुझे को तुम नहीं जानते भैरों नाम हमारा करते काम है पूरा जो जिद पे अड़ जाते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का घां यहां बनते विगड़े का है पावन मा का घां यहां बनते विगड़े का भैरों नात ने उस साधू की बात नहीं मानी हट करके घुस गया गुफा में वो भैरों अभिमानी माता कुँ आभास हुआ अपना तिर सूल उठाया गुफा के पिछले भाग में जाकर रस्ता एक बनाया काहां गई वो कन्या भैरों होने लगा बेचैं जब तक भेद नहीं जानूंगा आये न मुझ को चैं त्रिकूट परवत की गुफा में वित्त मान थी मा काहां छुपेगी कन्या तेरा पीछा छोडू ना लांगुर वीर को पहरे पे फिर भैरों पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यों माई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का लांकुर वीर को फिर भैरों ने युद्ध के लिलाल कारा कहा थे पीछे हटने वाले दिया चवाब करारा लेकिन लांकुर वीर में भैरों पढ़ने लगे भारी क्रोध में भरके आगई माता अश्ट भुजा धारी वध करने को भैरों का माता हो गई मजबूर काट दिया सर भैरों नात का गिरा वजा के दूर भैरों को अपनी गलती का फिर आभास हुआ किये कराए तपका मेरे माता नास हुआ माता से बिंती करके वो माफी चाहते है पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्वरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का करुडा मैं मात ने फिर भैरों को माफ किया भूल को कर दिया माफ तेरी मैंने इंसाफ किया है भैरों ये तब तेरा यू व्यर्थ न जाएगा जो मेरे दर्सन करेगा वो तेरे दर भी आएगा माने जाए मेरे दर्सन तेरे विना धूरे मेरे बातेर दर पे आए तभी वो होंगे पूरे इसलिए जो भत वैशनों द्वार पे आते हैं माता के दर्सन कर भैरों मंदिर जाते हैं जोर जोर से जैकारा माता का लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्वरूप में क्यों आई ये हम बतिलाते हैं है पावन माता धां यहां बनते बिगडे कां है पावन माता धां यहां बनते बिगडे कां सपने में आकर माने स्रीधर को दिया वर्दा चार पुत्रों की घर में तेरे हो जाए संता युगों युगों तक पूजा मेरी तेरा वंस करेगा ना ही रहोगे निर्धन तुम ऐसा भंडार भरेगा माता के वचनों को सुनकर स्रीधर धन्य हुए सब इच्छाएं हो गए पूरी अतिप्रैसन हुए सब से अब तक स्रीधर वंस ही करता मा की पूजा वैश्नों धाम सा इस दुनिया में धाम नहीं है दूजा हो जी सुरेस और डीयस पाल तुसीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैश्नों रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धाम यह बंते विगडे का